Hello friends, myself Priya Saini और मैं आप सभी का अपने चैनल Journey of Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर वीडियो लेकर आई हूँ। ये जो वीडियो है ये कुछ नारों पर है। जो नारे हैं इस पर ही एक कंपटीशन होने जा रहा है, जिसको देखते हुए ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मुझे अपना थोड़ा सपोर्ट दें, मैं आपके लिए बेहतर से बेहतर चीज़ें लेकर आती रहती हूँ। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो की, मतलब इस टॉपिक की सेकंड पार्ट भी चाहिए इस टॉपिक का, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हैं। मैं आपकी अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट हेल्प करने की कोशिश करूंगी और जल्दी से जल्द इसका सेकंड पार्ट आपके लिए लेकर आऊँगी। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे आप बता सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो, हमारी राष्ट्रीय एकता पर नारे। कि जो हमारी भारत की राष्ट्रीय एकता है उसके ऊपर हमें नारे लिखने हैं। नारे का मतलब है हमें जो हमारी राष्ट्रीय एकता है उसको नारे के रूप में दर्शाना है, ठीक है। तो इस तरीके से ये इस टॉपिक का मीनिंग हुआ। अब देखिए, ये नारे मैंने लिखे हैं, अगर आपको पसंद आते हैं तो आप ये भी लिख सकते हैं और साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है, मेरा ना कोई मजहब है ना कोई जाति का नाम है, हिंदुस्तान में रहता हूँ, हिंदुस्तान में रहता हूँ, राष्ट्रीय एकता मेरी पहचान है, राष्ट्रीय एकता मेरी पहचान है। तो इस तरीके से ये आपका पहला स्लोगन था कि ना कोई मेरा मजहब है, मजहब है मतलब ना मैं हिंदू ना मैं मुसलमान मानता हूँ, ना मेरी कोई जाति है कि भाई तुम्हारी ये जाति है जाति है, तो ये चीज़ें नहीं है। मैं हिंदुस्तान में रहता हूँ या मैं हिंदुस्तान में रहने वाली हूँ, तो मेरे लिए राष्ट्रीय एकता ही मेरी पहचान है। जो मेरे राष्ट्र की एकता है वही मेरी पहचान है। भगवा हो हरा दोनों का यहाँ त्योहार है, भगवा और हरा दोनों का यहाँ त्योहार है, मिलता एक साही सबको अधिकार है, मिलता एक साही सबको अधिकार है, प्रेम की धारा बहती इसमें, दिल में आदर का वास है, सब रहेंगे एक हमेशा, सब रहेंगे एक हमेशा, यही तो भारत का इतिहास है, यही तो भारत का इतिहास है। तो इस तरीके से ये आपका सेकंड कोटेशन थी, सेकंड नारा था कि चाहे कुछ भी हो भारत तो एक ही रहेगा, जो कि इसका इतिहास भी बताता आया है।
नेक्स्ट देखिए, अखंड भारत की यही पहचान। अखंड मतलब होता है कि एकजुट होना, मिला हुआ होना, मतलब जिसका कोई खंड, जिसका कोई विभाजन ना कर सके, ठीक है। अखंड का मतलब होता है एक साथ, एक जुड़ा हुआ। अखंड भारत की यही पहचान, हिंदू मुस्लिम एक समान, भले ही रंग अलग हो हमारे, भले ही रंग अलग हो हमारे, लेकिन रक्त का रंग है एक समान, लेकिन रक्त का रंग है एक समान। मतलब जो मेरा अखंड भारत है उसकी यही पहचान है कि यहाँ हिंदू हो या मुस्लिम हो, सब एक समान है। भले ही कोई कोई सा भी रंग मानता हो, लेकिन जो हमारा लहू है, जो हमारा खून है, जो हमारा रक्त है, उसका रंग तो लाल ही है, उसका रंग तो एक समान ही है। तो इस तरीके से ये आपका नेक्स्ट नारा था। नेक्स्ट देखिए, एक भारत श्रेष्ठ भारत, देशों का यह देश है भारत, जहाँ मिलता हर भेष, जहाँ मिलता है हर भेष। भेष मतलब होता है, हाँ, एक तरह से कह सकते हैं कि हर तरह की वेशभूषा या हर तरह का एक आवरण। तो जहाँ मिलता हर भेष, ऐसा मेरा भारत देश, ऐसा मेरा भारत देश, ठीक है। तो एक ऐसा श्रेष्ठ भारत है। नेक्स्ट देखिए, रास्ते चाहे कितने भी अलग हों, रास्ते चाहे कितने भी अलग हों, मंजिल सभी की एक ही है, मंजिल सभी की एक ही है। मैं गीता पढ़ूं या कुरान, मैं गीता पढ़ूं या कुरान, अर्थ सभी का एक ही है, अर्थ सभी का एक ही है। तो दोस्तों देखिए, आप जिस तरीके से नारे बोलते हैं उसका भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है कि आपके बोलने का तरीका क्या है, आपकी बोलने के बोलने में उतार चढ़ाव आने चाहिए, ऊंचा और नीचा स्वर का ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। और आपको अगर इसका सेकंड पार्ट चाहिए या किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हैं। मैं आपकी अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट हेल्प करने की कोशिश करूँगी। तो दोस्तों please give me your support. Thank you so much.